Hello friends, Sagar Yadav this side. आज आपके लिए बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ, जिसको फिर से आपने सुन लिया और समझ लिया तो आपकी तस्वीर ही नहीं, तकदीर भी बदल जाएगी। आज हम बात करने वाले एक ऐसे प्रोजेक्ट की जो कि परफेक्ट होकर भी इम्परफेक्ट हो गया। उस प्रोजेक्ट का नाम है अर्बेनिया। अर्बेनिया एक ऐसा नाम है जो आपने सभी ने सुना होगा, बट बहुत कम लोग उसके बारे में डिटेल्स में जानते हैं। अर्बेनिया कहाँ पर लोकेटेड है? Noida Extension के बिल्कुल सेंटर में, heart of Noida Extension, Hanuman Mandir चौक से जस्ट सेकंड प्रॉपर्टी है। अर्बेनिया एक 10 एकड़ की प्रॉपर्टी है जो कि एक मिक्स्ड यूज लैंड है। उसमें 5 एकड़ के अंदर कमर्शियल है और 5 एकड़ के अंदर रेसिडेंशियल। 5 एकड़ के कमर्शियल के अंदर उसके अंदर आ जाता है आपकी रिटेल शॉप्स, साथ में आ जाते हैं फूड कोर्ट, साथ में आ जाती है कॉफ़ी शॉप्स और साथ में आ जाता है सबसे बड़ा रेस्टोरेंट। जब मैं इस प्रोजेक्ट के अंदर एंटर करता हूं तो मेरी नज़रें सबसे पहले जाती हैं इसकी रिटेल शॉप्स पे। जैसे ही मैं प्रोजेक्ट के अंदर एंटर करता हूं मुझे दिखाई देती है बेहतरीन डबल हाइटेड 19 फीट की हाइट के साथ में शॉप्स दिखाई देती हैं, जिसको मैं डबल यूज़ कर सकता हूँ, बीच में पार्टीशन करके डबल हाइटेड का यूज़ कर सकता हूँ। कोई भी ब्रांड अपने लिए ऐसी शॉप्स लेना चाहेगा। किसी भी प्रोजेक्ट में जो Noida Extension के अंदर मिक्स्ड यूज लैंड है उसके अंदर आपको मेजोरिटी जो प्रोजेक्ट्स दिखाई देते होंगे उसके अंदर 200 से लेके 600 तक की शॉप्स हैं, यानी कि 200, 300, 400, 500, 600 शॉप्स ही होती हैं, इससे नीचे शॉप किसी के अंदर नहीं होती है। But when you enters into Urbania, जब आप अर्बेनिया के अंदर एंटर करते हो मात्र मात्र 60 दुकानें, 60 शॉप्स हैं 10 एकड़ के अंदर, जो कि एक बहुत ही ऑप्टिमम साइज है किसी भी शॉप्स को चलाने के लिए। यानी कि anybody who purchases this retail would be beneficial. जब मैं रिटेल से अंदर चलता हूँ तो मुझे दिखाई देता है फूड कोर्ट, यानी कि इसका जो फूड कोर्ट है सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड फ्लोर के ऊपर है और कहीं पर फूड कोर्ट नहीं है। ग्राउंड फ्लोर पे फूड कोर्ट होने का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, इवेंचुअली जब हम देखते हैं किसी भी हाई स्ट्रीट को, गौर को देखते हैं या गैलेक्सी ब्लू सफायर को देखते हैं या किसी भी कमर्शियल को देखते हैं, तो उनके अंदर जो फूड कोर्ट्स हैं वो कहीं ना कहीं थर्ड और फोर्थ फ्लोर पे है। थर्ड और fourth floor versus ground floor के फूड कोर्ट का सबसे बड़ा डिफरेंस ये है, जब मैं ग्राउंड फ्लोर पे फूड कोर्ट होता हूँ, आज की डेट के अंदर जितने भी फूड ब्रांड्स हैं उनका मेजोरिटी बिजनेस आज ऑन अप्रॉक्सीमेटली 30% बिजनेस सिर्फ और सिर्फ फूड डिलीवरी से आता है। जैसे कि आप जानते हैं आज का दौर है फास्ट दौर, फास्ट डिलीवरीज का दौर, जीतेगा वही जो तेज चलेगा। और इसके अंदर जितनी भी कंपनीज है वो ज़्यादातर जल्दी जल्दी डिलीवरीज करना चाहते हैं कि वो हम जल्दी से जल्दी अपने क्लाइंट तक डिलीवरीज पहुँचे। उसमें ये बहुत बड़ा उपयोगी साबित होगा कि मेरा ग्राउंड फ्लोर पे फूड कोर्ट है, जितने भी ब्रांड्स हैं वो ग्राउंड फ्लोर पे हैं, वहाँ से मैंने अपने लिए पार्सल पकड़ा और मैंने जहाँ पे डिलीवर करना है वो डिलीवर कर दिया। इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन भी इसको ये बेनिफिट देती है because it is surrounded by many of the societies. इसके आसपास नियर बाय 60 से ज़्यादा सोसाइटीज़ हैं जिसको ये एग्जैक्टली कैटर कर पाएगा। मैं इसके बाद जाता हूँ फूड कोर्ट्स की एक खास बात और है, फूड कोर्ट्स नियर बाय ढाई ढाई तीन तीन हज़ार स्क्वायर फीट के बंच में है, जिसके अंदर मैं अलग अलग ब्रांड्स को हज़ार हज़ार स्क्वायर फीट के आसपास का एरिया दे सकता हूँ। जून 2025 के अंदर प्रोडक्ट की डिलीवरी डेट है, जिसके अंदर उन्हें प्रोडक्ट बनाना है।
आज करंट सिचुएशन कंस्ट्रक्शन से लेके क्या है, रिटेल मेरा टोटली रेडी है, फ्रंट की रिटेल है, डबल हाइटेड शॉप्स बन चुकी हैं, उसके ऊपर जो कोवर्किंग स्पेसेस है वो भी बन चुकी हैं, उसके ऊपर रेस्टोरेंट है जिसका फ्रंटेज सबसे ज़्यादा है, 220 फुट का फ्रंट है रेस्टोरेंट का, वो भी एग्जैक्टली तैयार है। जस्ट उसके पीछे नॉन टावर रेडी है। ऑफिस स्पेसेस के अंदर सिर्फ पाँच फ्लोर्स डालने हैं। इस प्रोडक्ट की सबसे बड़ी यूएसपी यही निकल के आती है कि इसका फर्स्ट लीजिंग राइट डेवलपर के पास है। इसकी जो रिटेल है वो ऑन एन एवरेज 1100 1100 स्क्वायर फीट के क्लस्टर्स बनाती है, यानी कि किसी ब्रांड को अगर ऑन एन एवरेज 1100 स्क्वायर फीट का साइज चाहिए तो कंपनी बना के दे सकती है। 2200 स्क्वायर फीट का साइज चाहिए या 3300 स्क्वायर फीट का साइज चाहिए तो 1100, 1100 और 1100 3300 स्क्वायर फीट का क्लस्टर बन सकता है, जिसमें दोनों तरफ से एंट्री किसी भी ब्रांड को मिल सकती है। ये एक ब्रांड का बेनिफिट है जो कि कंपनी उसको दे रही है। जो पूरी प्रॉपर्टी है वो एग्जैक्टली दो हिस्सों में डिवाइडेड है, first phase and the second phase. First phase के अंदर मेरी रिटेल आ जाती है, मेरा फूड कोर्ट आ जाता है, ऑफिस स्पेस का सी टावर आ जाता है, साथ में मेरा डी टावर आ जाता है जिसमें मेरा वन बी एच के स्टूडियो अपार्टमेंट्स है, और साथ में मेरे फर्स्ट फेज़ के विलास आ जाते हैं। जो मेरा सेकंड फेज़ है उसके अंदर आपके कुछ स्टूडियो अपार्टमेंट्स आएंगे जो अभी हमने लॉन्च नहीं किए हैं। साथ के साथ में आपको आ जाएगा B tower and A tower जो कि मेरे ऑफिस स्पेसेस हैं जो कि फ्यूचर में आएंगे आफ्टर सिक्स टू एट मंथ्स के बाद में एग्जैक्टली प्रॉपर्टीज़ आने वाली है। प्रॉपर्टी का जो पोजीशन है, position is somewhere close to सवा साल से डेढ़ साल के आसपास का पोजीशन है फर्स्ट फेज़ का, और सेकंड फेज़ के लिए कंपनी ऑलरेडी तीन साल के अकॉर्डिंग टाइम ड्यूरेशन लेके चलेगी, but first phase completely different है, उसमें समवेयर क्लोज टू सवा साल के आसपास का टाइम ड्यूरेशन लग जाए। फूड कोर्ट्स ग्राउंड फ्लोर पे है, वो भी एग्जैक्टली लीज्ड आउट है। कॉफी शॉप्स भी हैं इसके अंदर, ऑन एन एवरेज ढाई ढाई हज़ार स्क्वायर फीट की कॉफी शॉप्स हैं, which is divided into small portion, साढ़े तीन सौ साढ़े तीन सौ के अनलॉकेबल स्पेसेस हैं वो, जो कि एक पूरी कंबाइंड में ढाई हज़ार स्क्वायर फीट बन जाता है, क्योंकि इसके अंदर तीन ऑफिस बिल्डिंग्स हैं, उनके लिए स्पेशली ढाई ढाई हज़ार स्क्वायर फीट की कॉफ़ी शॉप्स भी इन्होंने बनाई हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास ऐसी ही यूनिक वीडियोस आती रहें जो कि आपको यूनिक अपॉर्चुनिटीज़ देती रहें, जहां पर आप अपने बीस के चालीस, चालीस के साठ कर सकते हैं, तो उसके लिए आप सब्सक्राइब करें ये चैनल। और for more details related to Urbania कि उसके अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे को बेस्ट डील क्या मिल सकती है, कहाँ पर क्या अवेलेबल है और ऑफिसेज के अंदर क्या अवेलेबल है, तो उसके लिए you can contact the team directly, call on the number below and all the very best to you.